हेलो एवरीवन मैं आफ़ाजान आप देख रहे हैं कैना इटीच यू आज किस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे फैक्टर पर फैक्टर कैसे करते हैं फैक्टराइजेशन मेथड गुरंखंड विधी सीखेंगे चलिए देखते हैं हम लोगों को क्वाड्राटिक विडियो तो इससे हम लोग इससे फैक्टर करेंगे स्टेप बाइस्टेप जैसे कि आप लोग स्टेप देख पा रहा होंगे ए और सी का गुड़ा करना है और गुड़ा करने पर जो भी संख्या मिलेगी उसका लसे हम ले लेंगे तो हम लोग एक एक्जामपल के थिरू सी लिए रिखती है एक्जामपल एक्जामपल क्या और एक्जामपल क्या है एक्जामपल फ्लस स्यावन क्स ते elnे स्ट्व मिलस्ती एक्वल टू जीरोटिक है यह example दिया है हम लोगों ने अब इसे हम लोग करके देखेंगे by step by step a और c का गुड़ा करने पर जो भी संख्या मिले उसका lc हम लेंगे ठीक है a और c देखते हैं क्या है इसमें हम लोगों coefficient देख लेते हैं कि general form of quadratic equation से इसे compare करके देखते है a square plus bx plus c equal to zero यहां पर a का coefficient क्या है जो मैंने example दारस में a is equal to one है और b का coefficient क्या है b equal to seven यह b का coefficient seven है कॉमा c का coefficient क्या है इस c का 12 ठीक है अब हम लोग steps देखते हैं a और c का गुड़ा करेंगे जो भी संख्या मिलेगी उसका lcm ले लेंगे तो ठीक है a और c का गुड़ा करके देखते हैं a into c equal to a की जिखे क्या है 1 है 1 रखते हैं इंटू का sign c का जिखा क्या है 12 है 12 लेते हैं और क्या मिलेगा 12 बन जाए 12 तो a और c का गुड़ा करने पर क्या मिला हम लोगों को अब इसका मिलें को क्या करना है lcm लेना है कह रहा है lcm ले रहे हैं जैसा कह रहे हैं वैसा ही करेंगे lcm ले लेंगे lcm लेना सबी को आता होगा सबसे पहले small digits से divide करते हैं तो six कितने times में जाएगा six times में जाएगा फिर two से करेंगे तो कितने times में जाएगा six three times में जाएगा अब three two से तो जाएगा ही नहीं तो firm three से जाएगा three को three से जाएगा one time में जाएगा यहाँ one ऐसा ही अब क्या करना है second step में चलेंगे हम लोग कहरें एलसें से अधिक्तम जोड़े बनाएंगे और वह जोड़े लेंगे जिसे जोड़ने पर बी एक्स और गुड़ा करने पर एसी मिलें तो ठीक है एलसें से हम लोग जोड़े बनाते हैंगे एलसें से क्या मिल ला है हम लोग को 1 मिला है 2 मिला है है और टू कितने time से हैं तू time सें इंटू 3 अब हम लोगों को pair बनाना है कि तो क्या करेंगे1 और दू का बनालेंगे टू और थ्री का बना लेंगे वन और टू का पेर क्या रहाएगा टू कॉमा सिक्स ये पेर मिल रहा है ना वन को टू में मल्टिप्लाई करेंगे तो टू टू को थ्री में करेंगे तो सिक्स एक पेर यह मिला और दूसरा देखते हैं बनता है या नहीं बनता है इस बार क्या करेंगे टू और टू को करेंगे और वन और थ्री को ठीक है टू और टू को multiply करेंगे तो 4 हो जाएगा 3 और वन को करेंगे तो 3 कह रहे हैं यहां तकर लिए हम लोगोंने, ल, क्या करेंगे, जोडे बनाएंगे, और वह जोड़ा लेंगे, जिसे जोडने पर Bx और गुला करने पर AC का multiple मिले, ठीक है देखते हैं, कि हम लोगों का Bx क्या है, यहांपर Bx हम लोगों का क्या है, य好啦, चीज 7X है जैसे इस से compare करेंगे तो हम लोगों कभी X क्या है 7X है और AC का multiple यह निकाला है हम लोगोंने AC का multiple क्या है 12 तो हम लोगों को वाल अपयर select करना है जिसको add करने पर 7 हो जाए 7 और multiply करने पर 12 हो जाए तो हम लोग देखते हैं कौन सब select करेंगे पहला देखते हैं 2 और 6 को add करेंगे तो क्या मिलेगा 8 मिल रहा है 7 नहीं मिल रहा है तो पहली condition में यह बोल गाए है ना तो यहाला तो लेंगे ही नहीं क्योंकि यह पहली condition नहीं follow कर पाए अब second वाले देखते है अब इन्हें और इ तो कह रहा अए कहरे हैं an agencies ay mm रहा है यानी देखते हैं four और three को multiply करेंगे तो two hour रहा ही तो एसी तो मिल रहा है हम लोगों बोग तो कौन vocal li take care select करेंगे ये वाला ये वाला नहीं करेंगे ऐémie apply कर देखते हैं क्या करना हम लोगो पैर मिल गएगा आप यस 7 एक्स को इस पेर मेश्प्लिट करेंगे इस सेवण एक्स को इस पियर मेश्पला करेंगे इस तरह से देखिए, x square plus 7x को, इस 7x को क्या कर रहे हैं लोग? इस 7x को इसमें splits करेंगे, 3x और 4x में, इस 7x को 3x और 4x में तोड़ लेंगे, तो 4x plus 3x plus 12 equal to 0, इतनी बात समझ में आई आप सभी को? ठीक है, आगे करते हैं, अब क्या करना? जाके हैं, 3rd step वालओ करेंगे, समान सब्सक्राइब और अचर को कॉमन ले लेंगे, इसमें समान सब्सक्राइब रहाएं नहीं ही, तो अचर दोनों में ही है, वेरियेबल, x दोनों में, तो अचर को कॉमन लेलेंगे, I hope आप सभी को common लेना आता होगा इस pair से और इस pair से common लेंगे इसमें भी x है, इसमें कितने times है, two times है तो एक x बच जाएगा two times था, एक x बच गया plus यहाँ पर एक x common ले लिया तो क्या बचा, four बचा plus का sign लगाएंगे अब इसमें से क्या common लेंगे three common ले लेंगे, क्योंकि यहाँ three है twelve किस फॉर्म में लिखा जा सकता हैगा four into three तो यहाँ पर three भी है, और यहाँ भी three है तो क्या करेंगे, three common ले लेंगे बचा क्या, x plus four x plus four equal to zero ठीक है, इतनी बात समझ में आई, यहाँ पर common लिया गया है third step follow किया गया है, अब क्या करेंगे, इन में से और इन में से common ले लेंगे, अब इन में से और इन में से common ले लेंगे तो चलिए देखते हैं, x plus four, x plus four दोनों में है, तो क्या करेंगे, x plus four को common ले लेंगे और बचा क्या, यहाला x और यह plus three इसे भी bracket में लिख लेंगे, x plus three equal to zero यह बात सभी को समझ में आ गई होगी अभी हम लोग एक और example से इसे देखेंगे यह मिटार दे रहे हैं, आपने note कर लिया होगा यह factor हो गया है, अब अगर आप x की value निकालना चाहते हैं जो हम लोग चाहते थे factor करना, वो यहाँ पर complete हो गया है आप अगर इससे एक कदम आगे बढ़ना चाहते हैं और x की value भी चाहते हैं तो इस zero से पहले इस वाले को फिर इस वाले को इस zero से compare कर लेंगे देखे किस तरह से इस तरह से, x plus 4 equal to zero, x is equal to minus 4 आगया ठीक है, अब अगर चाहें यह वाले को भी हम लोग इसी तरह कर सकते हैं x plus 3 equal to zero, 3 को right hand side ले जाएंगे, किस method से, transformation से यह इधर आएगा तो यह भी 3 हो जागा, ठीक है, इतनी बात सभी उस समझ में आ गई होगी आप इसे note कर ले, copy में, और एक example और हम लोग देखते हैं, ठीक है, इस example को हम लोग करेंगे इसी method से step by step करेंगे, यह भी quadratic equation है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ए और सी का कह रहे हैं, ए और सी का गुड़ा करो, जो भी मिले उसका LC में ले लो, तो चलिए ए और सी का गुड़ा करते हैंगे, यहाँ पर ए क्या है, इस से पहले हम लोग compare कर लेंगे, जेंडल form of quadratic equation से, AX square plus BX plus C is equal to 0, AX square की जिए हम लोग यह है, BX की जिए 7X है, और plus 5 root 2, C की जिए यह constant है, ठीक है, अब A की coefficient क्या है यहाँ पर, root 2 है, और B का coefficient पिछली बार की तरह 7 ही है, और C का coefficient 5 root 2 है, तो चलिए क्या करेंगे हम लोग, A और C का multiply करेंगे, और जो मिलेगा उनका LC म ले ले लेंगे, A कितना दिया, root 2, और C क्या है, 5 root 2, अब इनको multiply करेंगे, 5 ऐसा ही, root 2 को root 2 से multiply कर देंगे, इस तरह से, 5 into root 2 into root 2, तो क्या हो जाएगा, ये root 2 root 2, root 2 का multiply root 2 में करेंगे, तो क्या हो जाएगा, 2 हो जाएगा, और उस 2 का 5 से multiply करेंगे, तो 10 हो जाएगा, तो हम लोगों को LCM किसका लेना है, 10 का लेना है, LCM 10 का लेना है, चलिए LCM लेते हैं, सबसे पहले इस स्माल डिजिट से देंगे डिवाइड करेंगे कि तू को कितने टाइमस में जाएगा फाइफ टाइमस है अब फाइफ प्राइम नंबर जो की खुद ही अपने नंबर से ही डिवाइड होता आएगा 5 वन जा है 5 यह वन है सही अब हम लोगों क्या करना सेकेंड स्टेप पर जाना रहेगा एल्सियम से अधिक्तम जोड़े बनाएंगे और वह जोड़ा वह प्यार लेंगे जिसे जोड़ना पर बी एक्स और गुड़ा करने पर एसी मिले सबसे पहले क्या करना है यहां तक स्टेप फॉलो करेंगे हम चेलिए यह पिर बनाते हैं लोग तो और वन का बनाते हैं और फाइफ का ठीक है आज चू कॉद्ध फाइफ का बना ऑफ को पास पास दुनी दस तो वो पैर से लेक्त करेंग कह रहे हैं और वह जोड़े वह पैर लेंगे जिसे इसे जोडने पर BX मिले, जोडने पर क्या मिलना चाहिए हम लोगों को, 7X, और multiply करने पर, गुड़ा करने पर AC मिले, तो चलिए देखते हैं, AC कितना मिलना चाहिए, 10, और add करने पर कितना मिलना चाहिए, 7X, तो चलिए देखते हैंगे, ये वाले को, ये वाले को add करेंगे, तो क्या मिल रहा है 7x मिल रहा है और multiply करेंगे तो 10 भी मिल रहा है तो यहाला तो pair ले सकते हैं क्या यह ले सकते हैं add करने पर कितना मिलना चाहिए यहां तो 11 मिल रहा है और 9 हो सकता आएगा 10 को अगर 1 से सब्स्ट्रैक कर दें वन को अब ठीक है तो हम लोग यह प्यर नहीं सेलेक्ट कर सकते हैं फर्स्ट प्यर स्लेक्ट करेंगे और इस सेवन एक्स को इस टू और फाइफ में स्प्लेट करेंगे तो चलिए देखते हैं अंडरोट 2x स्कार ऐसれे ही किसमें स्प्लेट करेंगे टू और फाइफ में तू एक्स स्कार ऐसा यह अंडरोट 2x स्कार प्लस शेवन एक्स को किसमें स्प्लेट कर रहे ही 2,5 में तो इससे 2 x प्लस 5 x प्लस 5 root 2 equal to 0 ठीक है इतना कर लिए अब हम लोगों क्या करना 3rd step follow करना समान चर और अचर को common लेंगे यहाँ पर चर भी common होंगे यानि कि constant भी common होगा और variable भी common होगा तो चलिए देखते हैं यहाँ पर root 2 x square है और यहाँ पर 2 x 2 को हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं root 2 into root 2 तो यहाँ पर root 2 है और यहाँ भी root 2 है तो क्या करेंगे root 2 x common ले लेंगे root 2 x इससे common ले लेंगे बचा क्या है यहाँ पर root 2 बाहर ले लिए x बचा प्लस यह वाला plus का sign लगाएंगे यहाँ से root 2 x common ले लिए तो एक root 2 बचा जिस तरह यहाँ पर एक root 2 बाहर ले लिए तो एक root 2 बच गया प्लस अब क्या करना है इन में से common लेंगे इसमें और इसमें से इसमें भी 5 x है और इसमें एक्स नहीं है तो क्या करना है हम लोगों को 5 common ले लेंगे इसमें भी 5 है और इसमें भी 5 है तो 5 common ले लेंगे बचे कर क्या x प्लस root 2 equal to 0 अब इन में से और इन में से common ले लेंगे इन में से common लिया x प्लस root 2 x प्लस root 2 दोनों में थे तो common ले लिया same values थी और बचा गया ये वाला root 2 x plus 5 equal to 0 हम लोगों को factor करना था और factor यहाँ पर complete हो गया है अगर x की values निकालनी है आपको तो पिछली बार जैसे निकाला था उसी तरह से निकाल लेंगे ठीक है एक बार और देख लेते हैं हम लोग एकसी example को ये example था root 2 x square plus 7 x plus 5 root 2 equal to 0 कहरें थे इसका factor करिए क्या करना था हम लोगों को इसका factor करना था तो factor किया हम लोगों ने कि step by step third step दिया हैंगे इसे आप note कर लें पहले step क्या था ए और सी का गुड़ा करेंगे जो भी संख्या मिलेगी उसका LCM लेंगे तो हम लोग ने उसी तरह किया ये और पहले इससे compare कर लिया था जनरल equations से जनरल form of quadratic equations ठीक है तो एक की value के हम एक का coefficient मिला था root 2 बी का coefficient 7 C का 5 root 2 तो A C का हम लोग ने कह रहे थे A और C का गुड़ा करो और जो भी संख्या है उसका LCM ले लो A और C का हम लोग ने गुड़ा किया A into C एक जगे root 2 रखा और B के जगा C के जगा 5 root 2 इनका multiply किया कितना मिला हम लोगों को 10 मिला 10 का LCM ले लिया एगा LCM ले लिया फिर आगे second step में आएंगे कह रहे है LCM से अधिक्तम जोड़े बनाएंगे अधिक्तम जोड़े बनाए हम लोगों ने 2 और 5 के रूप में और 1 और 10 के रूप में ठीक है फिर आगे क्या कह रहे थे और वह जोड़ा वह प्यर सिलेक्ट करो जिसे जोड़ने पर BX मिले तो हम लोगों ने वह प्यर भी सिलेक्ट किया टू और 5 के फॉर्म में 7x 5 और 2 को एड़ करेंगे तो 7x होगा और गुड़ा करने पर A और C का मुल्टिपल हो गुड़ा करने पर 5 दूनी 10 हो रहा था और A C का मुल्टिपल क्या है टेन था ठीक है तो यह कंडिशन हम लोग ने एक डम जैसा बोला तो इन्होंने वैसा ही फॉलो किया तो आगे थर्ड स्टेप में कह रहे हैं समान्चर और अचर को कॉमन लेंगे इससे हम लोगों ने इस तरह स्प्लिट कर लिया 7x 7x को 2x और 5x के रूप में इस फॉर्म मे इस फॉर्म में स्प्लिट कर लिया रूट 2x इसकार प्लस 2x प्लस 5 प्लस 5 रूट 2 इक्वल टू 0 ऐसा ही किया फिर क्या कि हम लोग ने समान्चर और अचर को कॉमन ले लिया यहां पर कॉंस्टेंट भी थे और वैरियेबल भी थे रूट 2 दोनों में ही था तो रूट 2 x बचा क्योंकि 2x था प्लस एक रूट 2 बाहर ले लिया तो क्या बचा रूट 2 इस तरह से 2 को हम लोग किस तरह लिख सकते हैं रूट 2 x बाहर ले लिया बचा एक्स प्लस रूट 2 बचा यहां पर अब क्या करेंगे प्लस का साइन 5 कॉमन लेंगे बचा क्या x प्लस रूट 2 क्योंकि यह ला 5 कॉमन ले लिया है तो रूट 2 बचा इक्वल तो जीरो अब क्या करेंगे इन दोनों में से इन में से और इन में से common ले लेंगे जो भी same होंगे x plus root 2 x plus root 2 दोनों में same थे तो common ले लिए x plus root 2 और बचा किया ये वाला root 2 x plus 5 equal to 0 और अगर आप एक कदम आगे बढ़कर x की value निकालना चाहते हैं तो आप x की value निकाल सकते हैं मैं बता दे रहा हूं x की value क्या आएगी x is equal to minus root 2 आएगा और दूसरी value क्या आएगी x की दूसरी value आएगी minus 5 root 2 एक example मैं आपको दे रहा हूं आप लोग अपने से solve करेंगे और उसका answer comment में बताएगे मैं ये मिटार देता हूं है। कि लघज की value के ड्मादी के रह なंवा्यों जदार लोगो राया शग्लोग कर लोड़िया आपके लोगो चलग ये ये लोगर में एकर लावाot इन दो एक्जाम्पल्स के आप लोग अपने से फैक्टर करेंगे और जिसे नहीं आएगा वो कॉमेंट में पूछेगा ठीक है आई हो कि आप लोगों को फैक्टर समझ में आ गया होगा आगे वीडियो चले बाद प्लीस वीडियो लाइक करेंगे चैनल सब्सक्राइब करेंगे थैंक यू